अगर अभी तक आपने हमारे चैन को सब्सक्राइब कर लें आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि बिंदू आवेस समूं के काड़ किसी बिंदू पर वैदुद विभाव का मान कितना होगा और इसे कैसे ज्याद करेंगे और दूसरा जो टॉपिक होगा वह होगा एक्योपोटेंसियल सर्फेस सम विभाव प्रीष्ट तो फ्रेंड सबसे पहले हम लोग डिसकस करेंगे बिंदू आवेस की कारण वैदुद विभाव तो फ्रेंड यहाँ पर माल लेती हैं कि कोई बिंदू यहाँ पर P1 है और पर Q1 आवेस है इस पर Q2 आवेस है और इस पर Q3 आवेस है और इनकी जो साइन है हमने माल लिए कि इस पर Q1 पर प्लस और Q2 पर मैनस और Q3 पर प्लस आवेस है अब यहाँ पर एक बिंदू O माल लेते हैं जिस पर की वैदुत विभौ की गड़ना करनी है इस पर potential यानि यहां पर भीका मान क्याद करना है आप देखेंगे माल लिया की बिंदू P1 की जो बिंदू O से दूरी है वह R1 है बिंदू P2 की बिंदू O से जो दूरी है वह R2 है और बिंदू P3 की जो दूरी है O से उसको R3 म पाल लेते हैं अब यहां पजरा देखेंगे अगर बिंदू O पर हमको वैदूत विभौ की गड़ना करनी है तो यहां पजरा देखेंगे बिंदू O पर इन सभी आवेसों की कारण जो वैदूत विभौ होगा उनका बीज गड़तिय योग लेंगे यानि अल्जबरिक सम ल बिंदू O पर संपूर वैदूत विभौ तो यहां पर जा देखेंगे वी एक्वल टो वन अपान फोर पाई एपसाइलन नाट और देखेंगे यहां पर प्लस Q1 है तो यहां पर Q1 अपान दूरी कितनी है R1 plus 1 upon 4 pi epsilon 0 Q2 तो देखे Q2 के value minus है तो यहाँ पर यह हो जाएगा minus Q2 अपान दूरी कितनी है R2 है तो R2 प्लस जो Q3 है तो यहाँ पर हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 और प्लस Q3 है तो यहाँ पर देखेंगे Q3 upon दूरी कितनी है R3 इस तरह से और इसे में से common कितना बनेगा 1 upon 4 pi epsilon 0 common बन जाएगा तो यहाँ पर बचेगा क्या देखेंगे यहाँ पर Q1 upon R1 यहाँ पर देखेंगे minus Q2 है च्योंकि जो Q2 पर charge है वह minus है तो minus always के कारण जो विभा होता है वह रिडातमक होता है तो यहाँ पर यह minus Q2 by R है तो यहाँ पर जो sign लगेगा minus Q2 by R2 हो जाएगा और यहाँ पर plus Q3 by R3 हो जाएगा इस तरह से तो फ्रेंड बिंद ओप जो वैदुद विभा होगा इन सभी आवेसों के कारण तो उन सभी आवेसों के कारण बिंद ओप जो वैदुद विभा है सब को plus कर लेंगी तो यहाँ ओपर पर परिडामी वैदुद विभा आ जाता है अब फिरेंड आती है इक्वी पोटेंशियल सर्फेस सम विभा प्रिष्ट सम विभा प्रिष्ट क्या होता है किसी वैदुद छेतर में खीचा किया वह प्रिट जिस पर इस्थित प्रतीग बिंदुद पर वैदुद विभा एक समान हो तो ऐसी प्रिष्ट को, ऐसी सर्फेस को एक्वी पोटेंशियल सर्फेस कहते है प्रकार का हम एक गोला बनाते हैं इस प्रकार से इस प्रकार से हमने क्या बना लिया एक गोला बना लिया तो इस गोले पर इस गोले की प्रतीक गोले की प्रतीक बिंदु पर जो इलेक्टिक पुटेंशियल होगा वैदुत भिभा होगा वह एक समान होगा क्योंकि यहां से जो इसका रेडियस देख रहे हैं वह एक निशित है इसको मालिया बिंदु ओ पर यह प्लस क्यू चार्ज था तो यहां से देखेंगे यह रेडियस बिलकुल निशित है तो इसकी प्रतीक बिंदु पर जो वैदुत भिभा का मान होगा वह भी क्या होगा बि equal to होता है भी equal to one upon four pi epsilon naught और q by r होता है तो जब r निस्चित हो गया तो इसका मतलब भी हो है कि इस प्रिष्ट पर इस्थित प्रतीक बिंदु पर बैदुत भी हो कामान एक समान होगा इसलिए यह प्रिष्ट सम विभाव प्रिष्ट कहलाएगा यह प्रिष्ट जो होगा यह सम विभाव प्रिष्ट मींस एक्यूपोटेंशियल सर्फेस कहलाएगा और एक्यूपोटेंशियल सर्फेस पर जो वैदु छेतर का जो डाइरेक्शन होता है वह एक्यूपोटेंशियल की लंबावत होगा इस तरह से यह होगा जो इलेक्टिक फ इलेक्टिक फेल्ड इस प्रिष्ट के लंबवत होगे याँ यहाँ पर जो बैदुछेत्र का दिशा होगा तो प्लस आवेस है तो प्लस आवेस से बाहर की उर होगा और इस एक्विपोटेंशियल के लंबवत होगा यानि इस सम्विभव प्रिष्ट के लंबवत बैदुचेतर का डायरेक्शन होगा तो फिर्ट यहाँ यही एक्विपोटेंशियल सर्फेस होता है अब एक्विपोटेंशियल सर्फेस के कि दो बिंदूओं के 20 का अगर हम लोग विभवांतर लेंगे तो विभवांतर चुंकि इसकी प्रतीक बिंदू पर विभव क्या है एक समान है तो यहां पर विभवांतर क्या होगा सुन्य होगा तो एक रिमार कर लिख सकते हैं कि सम विभव प्रिष्ट सम विभव प्रिष्ट के दो बिंदूओं सम विभव प्रिष्ट के दो बिंदूओं के बीच सम विभवांतर बराबर 0 हो जाएगा तो फिरिंड यहां पर सम विभव प्रिष्ट के कोई भी दो बिंदू ले लेंगे यसे यहां पर भी पोटेंसिल भी है यहां पर भी भी है तो भी माइनस भी क्या हो जाएगा